राम राम सारा ने। क्या अंकित,
ठीक है।
तो आज हम तुझसे कुछ सीखेंगे। फिटनेस के लिए आप इतनी मेहनत करते हैं, उसमें ये स्वच्छता अभियान कैसे मदद करेगा?
वातावरण को स्वस्थ रखना तो हमारा कर्तव्य है, वो स्वस्थ तभी हम स्वस्थ हैं।
हाँ, तुम्हारे सोनीपत में गांवों में कैसा है लोगों का स्वच्छता का में विश्वास कैसा है?
अब थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं हाँ स्वच्छता की तरफ।
मूड बना।
हाँ
अंकित, आप फिजिकल एक्टिविटी के लिए कितना समय देते हैं डेली?
सर, दिन में 4 से 5 घंटे। आपको भी देख के थोड़ा सा मोटिवेट होते हैं कि आप भी इतनी एक्सरसाइज करते हो।
<laughs> मैं ज्यादा एक्सरसाइज नहीं करता, लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी के लिए जितना चाहिए, लेकिन मैं डिसिप्लिन फॉलो करता हूँ। दो चीजों में मेरा अभी डिसिप्लिन नहीं आ रहा है, एक खाने का टाइमिंग और दूसरा सोने के लिए थोड़ा मुझे समय देना चाहिए, वो मैं दे नहीं पा रहा हूँ।
माँ देश को सुलाने के लिए आपको जागना पड़ता है।
<laughs> आपने ये जो सोशल मीडिया का कैसे पॉजिटिव उपयोग होता है, ये परफेक्ट एग्जाम्पल आपने दिया है।
जी सर। जी सर।
और मैंने देखा है कि आपके कारण काफी नौजवान भी जो हैं और जो बड़ी बड़ी जिम में जाने वाले लोग थे, वे भी अब तो आप वाली चीजों को फॉलो करते हैं।
जी सर।
मैंने एक बार एक सोशल मीडिया पोस्ट देखा था, किसी बच्ची ने मेरी माँ का जिम ऐसा करके वीडियो रखा था और उसमें मेरी माँ सुबह से शाम जो काम कर रही है, चक्की चलाती है वो भी उसका जिम है, कपड़े धोती है वो भी उसका जिम है, इतना इफेक्टिव बनाया।
जी। अब आपसे मिलने का सपना था वो पूरा हो गया, देख लो सर। G20 वाला सम्मेलन देखा, मतलब वो व्यवस्था देख कर, मतलब वो सब इंडिया में होते हुए देख कर, मतलब हर भारतीय ने बहुत गर्व हो गया इस चीज़ पे कि भाई।
हाँ, आपने देखा होगा ये जो भारत मंडपम बना है उसमें भी एक पूरा दीवार हमने योगा का बनाया है और वहां भी QR code लगाया है कि कोई उसको मोबाइल पे ले लेगा तो उसको उस आसन का क्या फायदा होता है, कैसे करना है, उसका पूरा डिटेल मिल जाता है।
हाँ जी। जी जी जी। देखा। और आपने जो स्पोर्ट्स के लिए किया है, अगर मैं खुद स्पोर्ट्स पर्सन था, इंजरी के मारे थोड़ा सा दूर हूँ स्पोर्ट्स से, पर मतलब देखा करते कि आप जब मेडल आया था खुद पर्सनली फ़ोन कराया करते प्लेयर के पास, और आपने फिट इंडिया जैसी मुहिम चलाई, खेलो इंडिया, तो उस खिलाड़ियों ने बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलने लग रहा है।
हाँ। हाँ हाँ। आपका ये जो 75 डे चैलेंज है उसमें क्या करते हैं आप?
उसमें 5 रूल फॉलो करनी होया करे। एक तो 2 टाइम वर्कआउट हो उसमें, हाँ 2 टाइम होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए, एक इंडोर हो एक आउटडोर हो, दोनों आउटडोर हो तो जब भी कोई दिक्कत नहीं है।
2 टाइम होना चाहिए बस।
दूसरा 4 लीटर पानी, एक बुक पढ़नी है 10 पेज कोई भी बुक हो, उसमें मैं अपने पुराण पढ़ने लग रहा हूँ।
अच्छा।
पहले श्रीमद् भागवत गीता पढ़ी थी, अब शिव पुराण पढ़ने लग रहा हूँ।
हाँ
और चौथा रूल है उसका स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करनी है।
हाँ।
और चौथा अपनी एक सेल्फी लेनी है, प्रोग्रेस ट्रैक करनी थी।
नहीं अच्छा है, इसके लिए एक स्वच्छता का संदेश, क्योंकि मैंने देखा है कि धीरे धीरे देश में स्वच्छता के लिए सबकी रुचि बन रही है। परिवार में छोटे बच्चे भी अपने दादा को कहते हैं गंदा मत करो, तो एक अच्छा वातावरण से भी। चलिए अंकित, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो आप, <laughs> बहुत आगे बढ़िए।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।